ओम शांति ओम शांति आज दो जूम दोहजार चौबिस दिन रविवार की अव्यक्त मुर्दि आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के महावाक्यों को ब्रह्मा बाप समान त्याग तपस्या और सेवा का वाइबरेशन विश्व में फैलाओ आज समर्थ बाप दादा आपने समर्थ बच्चों को देख रहे हैं आज का दिन स्मृति दिवस सो समर्थ दिवस है आज का दिन बच्चों को सर्वशक्तियां विल में देने का दिवस है दुनिया में अनेक प्रकार की विल होती है लेकिन ब्रह्मा बाप ने बाप से प्राप्त हुई सर्वशक्तियों के विल बच्चों को की ऐसी अलोकिक विल और कोई भी कर नहीं सकते हैं, बाप ने ब्रह्मा बाप को साकार में निमित बनाया और ब्रह्मा बाप ने बच्चों को निमित भव का वर्दान दे विल किया, यह विल बच्चों में सहज पावर्स की अठाति शक्तियों की अनुभूति कराती रहती है, एक है अपने और यह है परमात्म विल द्वारा पावर्स की प्राप्ति, यह प्रभू देन है, प्रभू वर्दान है, यह प्रभू वर्दान चला रहा है, वर्दान में पुर्शात की मेहनत नहीं लेकिन सहज और स्वता निमित बना कर चलाते रहते हैं, सामने थोड़े से रहे लेकिन बाप दादा द्वारा विशेश ब्रह्मा बाप द्वारा विशेश बच्चों को यह विल प्राप्त हुई है। और बापदादा ने भी देखा कि जिन बच्चों को बाप ने विल की, उन सभी बच्चों ने, अर्थात आधी रतनों ने और सेवा के निमित बच्चों ने उस प्राप्त विल को अच्छी तरह से कारे में लगाया। और उस विल के कारण आज यह ब्रहमन परिवार दिन प्रती दिन बढ़ता ही चाता है। बच्चों की विशेष्टा के कारण यह व्रद्धी होनी थी और हो रही। पापदादा ने देखा कि निमित बने हुए और साथ देने वाले दोनों प्रकार के बच्चों की दो विशेष्टाएं बहुत अच्छी रही। पहले विशेश्ता, चाहे स्थापना के आदी रत्न, चाहे सेवा के रत्न, दोनों में संगठन की यूनिटी बहुत अच्छी रही। किसी में भी क्यों, क्या, कैसे, यह संकल्प मात्र भी नहीं रहा। दूसरी विशेश्ता, एक ने कहा, दूसरे ने माना। यह एक्स्ट्रा पावर्स के विल के वायू मंदल में विशेश्ता रही। इसलिए सर्व निमित बनी हुए आत्माओं को बाबा बाबा ही दिखाई देता रहे। बाब दादा ऐसे समय पर निमित बने हुए बच्चों को दिल से प्यार दे रहे हैं। बाब की कमाल तो है ही लेकिन बच्चों की कमाल भी कम नहीं है। और उस समय का संगठन यूनिटी हम सब एक हैं वही आज भी सेवा को बढ़ा रही है। क्यों? निमित बनी हुए आत्माओं का फाउंडेशन पक्का रहा। तो बाब दादा भी आज के दिन बच्चों की कमाल को गा रहे थे। बच्चों ने चारों और से प्यार की मालाएं पहनाई और बाब ने बच्चों की कमाल के गुणगान किये। इतना समय चलना है। यह सूचा था। कितना समय हो गया। सभी के मुख से दिल से यही निकलता है अब चलना है अब चलना है लेकिन बाप दादा जानते थे कि अभी अव्यक्त रूप की सेवा होनी है साकार में इतना बड़ा हॉल बनाया था बाप दादा के अती लाडले डबल विदेशी आये थे तो विशेश डबल विदेशियों का अव्यक्त पालना द्वारा अलोकिक जनम होना ही था इतने सब बच्चों को आना ही था इसलिए ब्रह्मा बाप को अपना साकार शरीर भी छोड़ना पड़ा डबल विदेशियों को नशा है कि हम अव्यक्त पालना के पात्र हैं ब्रह्मा बाप का त्याग ड्रामा में विशेश नुधा हुआ है आदी से ब्रह्मा बाप का त्याग और आप बच्चों का भाग्य नुधा हुआ है सबसे नंबर वन त्याग का एक्जेंपल ब्रह्मा बाप बना त्याग उसको कहा जाता है जो सब कुछ प्राप्त होते हुए त्याग करे समय अनुसार, समस्याओं के अनुसार त्याग श्रेष्ट त्याग नहीं है शुरू से ही देखो, तन, मन, धन, संबंद, सर्व प्राप्ती होते हुए त्याग किया शरीर का भी त्याग किया, सब साधन होते हुए स्वेम पुराने में ही रहे साधनों का आरंभ हो गया था, होते हुए भी साधना में अटल रहे यह ब्रह्मा की तपस्या आप सब बच्चों का भाग्य बना कर गई ड्रामा अनुसार ऐसे त्याग का एक्जेंपल रूप में ब्रह्मा ही बना और इसी त्याग ने संकल्प शक्ती की सेवा का विशेश पाट बनाया जो नए नए बच्चे संकल्प शक्ती से फास्ट व्रद्धी को प्राप्त कर रहे हैं तो सुना ब्रह्मा की त्याग की कहानी ब्रह्मा की तपस्या का फल आप बच्चों को मिल रहा है तपस्या का प्रभाव इस मधुबन भूमी में समाया हुआ है साथ में बच्चे भी हैं बच्चों की भी तपस्य आये लेकिन निमित तो ब्रह्मा बाप कहेंगे जो भी मधुबन तपस्वी भूमी में आते हैं तो ब्रहमन बच्चे भी अनुभव करते हैं यहां का वायूमंडल यहां के वाइवरेशन सहज योगी बना देते हैं योग लगाने की मेहनत नहीं सहज लग जाता है और कैसे भी आतमाय आती हैं वे कुछ ना कुछ अनुभव करके ही जाती है ज्यान को नहीं भी समझते लेकिन अलोकिक प्यार और शांती का अनुभव करके ही जाते हैं कुछ ना कुछ परिवर्तन करने का संकल्प करके ही जाते हैं यह है ब्रह्मा और ब्रह्मन बच्चों की तपस्या का प्रभाव साथ में सेवा की विधी भिन-भिन प्रकार की सेवा बच्चों से प्रेक्टिकल में करा के दिखाई उसी विधियों को अभिविस्तार मिला रहे है तो जैसे ब्रह्मा बाप के त्याग, तपस्या, सेवा का फल आप सब बच्चों को मिल रहा है ऐसे हर एक बच्चा अपने त्याग, तपस्या और सेवा का वाइबरेशन विश्व में फैलाए जैसे साइंस का बल अपना प्रभाव प्रत्यक्ष रूप में दिखा रहा है ऐसे साइंस की भी रच्चता साइलेंस बल है साइलेंस बल को अभी प्रत्यक्ष दिखाने का समय है साइलेंस बल का वाइबरेशन तिव्र गती से फैलाने का साधन है मन बुद्धी की एकाग्रता यह एकाग्रता का अभ्यास बढ़ना चाहिए एकाग्रता की शक्तियों द्वारा ही वायुमंडल बना सकते हो हलचल के कारण पावर्फुल वाइब्रेशन बन नहीं पाता बाप दादा आज देख रहे थे कि एकाग्रता की शक्ति अभी ज्यादा चाहिए सभी बच्चों का एक ही द्रड संकल्प हो कि अभी अपने भाई बहनों के दुख की घटडाएं परिवर्तन हो जाएं दिल से रहम इमर्ज हो क्या जब साइंस की शक्ती हलचल मचा सकती है तो इतने सभी ब्रहमनों के साइलेंस की शक्ती रहम दिल भावना द्वारा वसंकल्प द्वारा हलचल को परिवर्तन नहीं कर सकती जब करना ही है होना ही है तो इस बात पर विशेश अटेंशन दो जब आप great great grandfather के बच्चे हैं आपके ही सभी बिरादरी हैं शाखाएं हैं परिवार हैं आप ही भक्तों के इश्ट देव हो यह नशा है कि हम ही इश्ट देव हैं तो भक्त चिल्ला रहे हैं आप सुन रहे हो वह पुकार रहे हैं हे इश्ट देव आप सिर्फ सुन रहे हो उनों को रिस्पॉंड नहीं करते हो तो बाप दादा कहते हैं हे भक्तों के इश्ट देव अभी पुकार सुनो रिस्पॉंड करो सिर्फ सुनो नहीं क्या रिस्पॉं लेकिन साथ जाने वाले भी तो तैयार हो अकेला क्या करेगा तो अभी साथ जाना है ना या पीछे-पीछे जाना है साथ जाना है न, तो ब्रह्मा बाप कहते हैं कि बच्चों से पूछो, अगर बाप चाबी दे दे, तो आप एवर रेडी हो, एवर रेडी हो, रेडी नहीं, एवर रेडी, तपस्या, त्याग, सेवा, तीनों ही पेपर तैयार हो गए हैं, ब्रह्मा बाप मुस्कुराते हैं कि प्यार के आशू बहुत बहाते हैं, और ब्रह्मा बाप वे आशू मोती समान दिल में समाते भी हैं, लेकिन एक संकल्प जरूर चलता है कि सब एवर रेडी कब बनेंगे, डेट देदे में, आप कहेंगे कि हम तो एवर रेडी हैं, लेकिन उनको तो ये रचना रचनी थी फास्ट व्रद्धी की जिम्मेवारी थी तो सभी ever ready हैं एक नहीं सभी को साथ ले जाना है न या अकेले अकेले जाएंगे तो सभी ever ready हैं या हो जाएंगे बोलो कम से कम 9 लाख तो साथ जाएं नहीं तो राज्य किस पर करेंगे अपने उपर राज्य करेंगे तो ब्रह्मा बाप की यही सभी बच्चों के प्रती शुभ कामना हैं कि ever ready बनो और ever ready बनाओ आज वतन में भी सभी विशेश आदिरत्न और सेवा के आदिरत्न इमर्ज हुए advance party कहती हम तो तयार है किस बात के लिए तयार है वे कहते हैं यह प्रत्यक्षता का नगाड़ा बजाएं तो हम सभी प्रत्यक्ष होकर नई स्रिष्टी की रचना के निमित बनेंगे हम तो अवाहन कर रहे हैं कि स्रिष्टी की रचना करने वाले आवें अभी सारा काम आपके उपर है नगाड़ा बजाओ आ गया आ गया कर नगाड़ा बजाओ नगाड़ा बजाने आता है बजाना तो है न अभी ब्रह्मा बाप कहते हैं डेट ले आओ आप लोग भी कहते हो न कि date के बिना काम नहीं होता है तो इसकी भी date बनाओ date बना सकते हो बाप तो कहते हैं आप बनाओ बाप कहते हैं आज ही बनाओ conference की date fix किया है और यह है इसकी भी conference करो न विदेशी क्या समझते हैं date fix हो सकती है date fix करेंगे या न अच्छा दादी जानकी के साथ राय करके करना अच्छा देश विदेश के चारों और के बाप दादा के अती समीप अती प्यारे और न्यारे बाप दादा देख रहे हैं कि सभी बच्चे लगन में मगन हो लवलीन स्वरूप में बैठे हुए है, सुन रहे हैं और मिलन के जूले में जूल रहे हैं, दूर नहीं हैं लेकिन नईनों के सामने भी नहीं हैं, समाई हुए हैं तो ऐसे समुख मिलन मनाने वाले और अव्यक्त रूप में लवलीन बच्चे, सदा बापसमान, त्याग, तपस्या और सेवा का सबूत दिखाने वाले बच्चे, सता एकागरता की शक्ती द्वारा विश्व का परिवर्तन करने वाले विश्व परिवर्तक बच्चे सदा बाप समान तेवर पुर्शार्थ द्वारा उडने वाले डबल लाइट बच्चों को बाप दादा का बहुत बहुत याद प्यार और नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड बॉनिंग और नमस्ते राजस्थान के सेवा धारी बहुत अच्छा सेवा का चांस राजस्थान को मिला राजस्थान का जैसे नाम है राजस्थान तो राजस्थान से राजे quality वाले निकालो प्रजा नहीं, राज घराने के राजे निकालो तब जैसा नाम है राजस्थान वैसे ही जैसा नाम वैसे सेवा की quality निकलेगी है कोई छिपे हुए राजे लोग या भी बादलों में है वैसे जो बिजनेस्मेन है उन्हों की सेवा पर विशेश अटेंशन दो यह मिनिस्टर और पोटरी तो बदलते ही रहते हैं लेकिन बिजनेस्मेन बाप से भी बिजनेस करने में आगे बढ़ सकते हैं और बिजनेस्मेन की सेवा करने से उनकी परिवार की माताएं भी सह जा सकती हैं अकेली माताई नहीं चल सकती है लेकिन अगर घर का इसतंब आ जाता है तो परिवार आपे ही धीरे धीरे बढ़ता जाता है इसलिए राज्स्थान को राजे क्वालिटी निकालनी है ऐसे कोई नहीं है ऐसा नहीं को थोड़ा ढूंडना पड़ेगा लेकिन है थोड़ा सा उनों के पीछे समय देना पड़ता है बिजी रहते हैं ना कोई ऐसी विदी बनानी पड़ती जो वे नस्दीक आमे बाकि अच्छा है सेवा का चांस लिया हर एक जोन लेता है यह बहुत अच्छा नस्दीक आने और दुआएं लेने का साधर है चाहे आप लोगों को सब देखें या नहीं देखें जाने या नहीं जाने लेकिन जितनी अच्छी सेवा होती है तो दुआएं स्वतर निकलती हैं और वह दुआएं पहुँचती बहुत चल्दी हैं दिल की दुआएं हैं न, तो दिल में जल्दी पहुँचती हैं, बाप दादा तो कहते हैं, सबसे सहज पुर्शार्थ है, दुआएं दो और दुआएं लो, दुआओं से जब खाता भर जाएगा, तो भरबूर खाते में माया भी डिस्टरब नहीं करेगी, जमा का बल मिलता है, राजी रहो और सर्व को राजी करो, हर एक के स्वभाव को राज जानकर राजी करो, ऐसे नहीं करो यह तो है ही नाराज, आप स्वेम राज को जान जाओ, उसकी नब्स को जान जाओ, फिर दुआ की दवा दो, तो सहज हो जाएगा, ठीक है ना, और जान की टीचर्स उठो, सेवा की मुबारक हो, तो सहेज पुर्षात करो, दुवाईं देते जाओ, लेने का संकल्प नहीं करो, देते जाओ तो मिलता जाएगा, देना ही लेना है, ठीक है ना, ऐसा है ना, दाता के बच्चे है ना, कोई दे तो दे, नहीं, दाता बन के दे दे जाओ तो आपे ही मिलेगा अच्छा जो इस कल्प में पہली बार आए हैं वो हाथ उठाओ आधे पहले वाले आते हैं आधे नए आते हैं अच्छा पीछे वाले किनारे में पैठे हुए सभी सहज यगी हो सहज यगी हो तो एक आथ उठाओ अच्छा विदाई के समय बाप दादा को रत यात्राओं का समाचार सुनाया चारो तरफ का यात्राओं का समाचार समय प्रती समय बाप दादा के पास आता रहता है अच्छा सब उमंग उत्सा से सेवा का पाट बजा रही है भक्तों को दुआएं मिल रही हैं और जिन भक्तों की भक्ती पूरी हुई उनों को बाप का परिचे मिल जाएगा और परिचे वालों से जो बच्चे बनने होंगे वह भी दिखाई देते रहेंगे पाकि सेवा अच्छी चल रही है और जो भी साधन बनाया है वे साधन अच्छा सब को अकरशित कर रहा है तब ही रिजल्ट में कौन-कौन सी कैटेगरी में निकलता है वे मालूम पढ़ जाएगा लेकिन भगतों को भी आप सब की नजर द्रिष्टी मिले परीचे मिला ये भी अच्छा साधन है अब आगे बढ़कर इनों की सेवा कर आगे बढ़ रहते रहना जो भी रत यात्रा में सेवा कर रहे हैं अथक बन सेवा कर रहे हैं उन सभी को याद प्यार बाप दादा सभी को देखते रहते हैं और सफलता तो जन्म सिध अधिकार है अच्छा मौरिश्यस में अपने ईश्वरिय विश्व विद्याले को नेशनल यूनिटी एवोर्ड्स प्राइम मिनिस्टर द्वारा मिला है मौरिश्यस में वैसे भी वी आईपी का कनेक्शन अच्छा रहा है और प्रभाव भी अच्छा है इसलिए गुप्त सेवा का फल म मिला है तो सभी को खास मुबारक अच्छा ओम शंति वर्दान श्वासो श्वांस याद और सेवा के बैलेंस द्वारा blessing प्राप्त करने वाले सदा प्रसन चित भव अब आप ददा के वर्दान को विस्तार में समझेंगे जैसे attention रखते हो कि याद का link सदा जुटा रहे वैसे सेवा में भी link सदा जुटा रहे श्वासो श्वास याद और श्वासो श्वास सेवा हो इसको कहते हैं balance इस balance से सदा blessing का अनुभव करते रहेंगे और यही आवास दिल से निकलेगा कि आशिर्वादों से पल रहे हैं मेहनत से युद्ध से चुट चाहेंगे क्या क्यों कैसे इन प्रश्णों से मुक्त हो सदा प्रसन चित रहेंगे फिर सफलता चर्म से दधिकार के रूप में अनुभव होगी स्लोगन बाप से इनाम लेना है तो स्वैम से और सातियों से निर्विखन रहने का सर्टिफिकेट साथ हो ओम शांति झाल झाल